नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। दोस्तों इस वीडियो हम लोग BARC का प्रैक्टिस सेट दोस्तों सॉल्व करेंगे जो कि साइंस का है, जिसमें कि टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पर रखे गए हैं, जो कि पिछले साल में पूछे गए प्रश्न है, उसी के आधार पर ये सेट तैयार किया गया है। ठीक, अब देखिए दोस्तों, आपका कोई भी एग्जाम हो BARC से रिलेटेड, चाहे स्टिपेंडियम ट्रेनिंग कैटेगरी सेकंड का हो, ठीक, चाहे वो आईटीआई के स्टूडेंट हो या फिर प्लांट ऑपरेटर का हो, तो उसमें साइंस के बीस क्वेश्चन रहेंगे, तो बीस क्वेश्चन को इसमें रखा गया है। ठीक, तो आइए बीस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो है BARC science practice set one, इसमें दोस्तों हमने बीस क्वेश्चन रखा है। आइए देख लेते हैं इसमें किस तरह के क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पर क्वेश्चन पहला है कि एक द्रव्य जिसमें उनचास ग्राम साधारण नमक को 320 ग्राम पानी में घोला गया है, द्रव्य के द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में सांद्रता की गणना करें। ठीक, तो इसके सांद्रता की गणना करना है, कैसे सॉल्व होगा तो आज हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए एक फार्मूला होता है कि द्रव्य जो होता है कि द्रव्यमान, ठीक, द्रव्यमान प्रतिशत के आधार पर, यहाँ पर ये हो जाएगा प्रतिशत आधार पर जो विलयन की सांद्रता होती है, विलयन की सांद्रता, इसका फार्मूला होता है दोस्तों कि विलेय की द्रव्यमान बटे होता है विलयन की कुल द्रव्यमान। ठीक, विलयन की कुल द्रव्यमान, यही इसका फार्मूला होता है। तो इस फार्मूले के आधार पर दोस्तों अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो विलेय का द्रव्यमान कितना है, तो देखिए दोस्तों, और इंटू परसेंटेज में रहता है ना, तो यहाँ पर इंटू सौ हो जाएगा। तो देखिए विलेय की द्रव्यमान कितना है, तो विलेय देखिए यहाँ एक द्रव्य जिसमें उनचास ग्राम साधारण नमक, तो विलेय है आपका फोर्टी नाइन, ठीक, तो यहाँ पर फोर्टी नाइन हो जाएगा बटे विलयन का कुल द्रव्यमान कितना है, एक तो आपका ये है उनचास और यह है तीन सौ बीस ग्राम, यानी कि यहाँ पर कितना हो जाएगा उनचास प्लस तीन सौ बीस ग्राम गुणे यहाँ पर हंड्रेड है तो यहाँ पर हंड्रेड हो जाएगा। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, तो जब हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों तो हमारा करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, क्या जाएगा तेरह दशमलव दो आठ प्रतिशत। ठीक, तेरह दशमलव दो आठ प्रतिशत। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक, तो इसे आप लोग याद रखिएगा कि यहाँ पर पहले का डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वाहन की गति माप यंत्र बताता है उसकी कौन सी चाल को। तो देखिए किसी वाहन की गति माप यंत्र जो बताता है उसकी दोस्तों तत्काल तत्कालिक चाल या तात्क्षणिक चाल जिसे हम लोग बोलते हैं वही बताता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक, तो जैसे कि आप लोग अपना बाइक चलाते हैं या फिर कार चलाते होंगे आप लोग, तो उसमें आप लोग देखते होंगे जो रिसेंट यानी कि तात्क्षणिक जो चाल होता है वही बताता है। यानी कि आपका स्पीड अगर बढ़ रहा है तो वो जो कांटा रहता है या फिर दोस्तों आपका डिजिटल मीटर रहता है वो आपका करंट का आपका स्पीड बताता है। ठीक, तो यानी कि वो तात्क्षणिक यानी कि करंट का स्पीड बताता है कि जितना समय वो चलता है। तो किसी वाहन गति माप यंत्र बताता है उसकी तात्क्षणिक चाल या तात्कालिक चाल को। ठीक, अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, अब है दोस्तों तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर अब आप लोग देखिए कि गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है। तो देखिए दोस्तों गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को सम्मिलित रूप से हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं यांत्रिक ऊर्जा। क्योंकि दोस्तों देखिए आपका जो भी गतिज ऊर्जा होता है, ठीक, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा, ये होता है आपका यांत्रिक ऊर्जा के बराबर। ठीक, तो ये होता है किसके, यांत्रिक ऊर्जा के बराबर। ठीक, अब देखिए गतिज ऊर्जा का फार्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर. स्थितिज ऊर्जा होता है एम जी एच। ठीक, यही है आपका क्या, यांत्रिक ऊर्जा या मैकेनिकल एनर्जी। ठीक, इस इसे आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट था। देखिए चौथा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं किसी वस्तु का भार सर्वाधिक कहाँ पर होता है। तो देखिए दोस्तों भूमध्य रेखा है, ध्रुवों पर है, उष्णकटिबंधीय स्थानों पर है, उपोष्णकटिबंधीय स्थानों पर है। तो देखिए दोस्तों किसी वस्तु का जो भार होता है दोस्तों वह जो होता है ध्रुवों पर अधिकतम होता है। ठीक, तो यहाँ पर चौथे का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, कि किसी वस्तु का भार जो सर्वाधिक होता है वह ध्रुवों पर अधिकतम होता है। तो फोर का यहाँ पर बी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, और सबसे कम कहाँ होगा, तो भूमध्य रेखा पर। ठीक, अब देखिए पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है एक पिंड को 0.2 मीटर त्रिज्या के क्षैतिज वृत्त पर घुमाया जाता है, इसका कोणीय वेग 10 रेडियन प्रति सेकंड है। वृत्ताकार मार्ग के किसी बिंदु पर रेखीय वेग क्या होगा। तो देखिए दोस्तों कि एक पिंड को 0.5 मीटर त्रिज्या के क्षैतिज वृत्त पर घुमाया जाता है। यहाँ पर रेडियस कितना दिया है, आर का मान, रेडियस देखिए आर का मान दिया है 0.2 मीटर।
कोणीय वेग, कोणीय वेग को हम लोग व्यक्त करते हैं ओमेगा से। ओमेगा का मान दिया है दस रेडियन प्रति सेकेंड। किसका पूछा है? रेखीय वेग। रेखीय वेग को दोस्तों हम लोग v से व्यक्त करते हैं और इसी का मान हमें बताना है, जिसके लिए जो फार्मूला होता है वो होता है v equal to R into omega. R का मान कितना है? तो जीरो पॉइंट टू है, ठीक, जीरो पॉइंट टू, और ओमेगा का मान कितना है? दस। जीरो दशमलव दो गुणे दस कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका दो। करेक्ट आंसर आपका क्या आ जाएगा? दो मीटर प्रति सेकेंड। पांचवें का आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो पांचवें का भी दो मीटर प्रति सेकेंड। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सातवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे सोनार की मदद से मापा जाता है या मापा जा सकता है। ऑप्शन है हवाई जहाजों की दूरी, जंगल में जानवरों द्वारा उत्पन्न ध्वनि, वायुयानों की ध्वनि पिच और पानी के अंदर मौजूद वस्तुओं की दूरी, दिशा और गति। तो देखिए दोस्तों सोनार, सोनार के द्वारा पानी के अंदर मौजूद वस्तुओं की दूरी, दिशा और गति को हम लोग माप सकते हैं। तो सातवें के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए सोनार का फुल फॉर्म क्या होता है ये भी आपसे पूछ सकता है। तो ये होता है दोस्तों साउंड, एस ओ से बनता है आपका साउंड, एन से बनता है navigation, navy sound navigation and ranging, ठीक, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। अब देखिए आठवां क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर कि प्रकाश की गति अधिकतम निम्न में से किस माध्यम में होती है? हवा, निर्वात, पानी और कांच। देखिए प्रकाश की जो गति सबसे ज्यादा होती है दोस्तों वह निर्वात में होता है, ठीक। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, आठवें का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, निर्वात। ये काफी आसान क्वेश्चन था लेकिन ये अक्सर एग्जाम में पूछा करता है, ठीक, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर रख दिया। अब देखिए नौवां क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि अच्छे सुचालक का विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है। तो देखिए दोस्तों ऑप्शन है तापमान पर निर्भर नहीं करता है, क्रॉस सेक्शन क्षेत्रफल एवं चालक की लंबाई पर निर्भर करता है, सभी तापमान पर स्थिर रहेगा, किसी निश्चित तापमान पर स्थिर रहेगा और सुचालक के पदार्थ पर निर्भर करता है। तो देखिए दोस्तों जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है, ठीक, तो जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है यह दोस्तों किसी निश्चित तापमान पर स्थिर रहता है और यह सुचालक के पदार्थ पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर नौवें का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि बादलों के गर्जन के दौरान निम्न में से किस प्रकार का ऊर्जा का रूपांतरण होता है। तो देखिए दोस्तों जब भी बादल गरजता है, ठीक, तो आपको भी पता होगा कि वहां पर ध्वनि भी उत्पन्न होता है ठीक, और वहां पर प्रकाश भी उत्पन्न होता है। तो वहां पर दोस्तों जब भी, जैसे कि ये कोई बादल है, ये भी कोई बादल है, जब ये यहाँ से चलेगा या फिर यहाँ से दोनों आपस में जहां मिलते हैं, आपस में जब टकराते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों जहां टकराएंगे यहाँ पर एक तो आपका क्या बनेगा, एक तो आपका प्रकाश उत्पन्न होगा, दूसरा जब ये आपस में टक्कर करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों ध्वनि उत्पन्न होगा। ठीक, अब यहाँ पर क्या होता है, देखिए ये क्या था, चल रहा था, और दूसरा चाहे स्थिर हो या फिर चलता हो, जब ये आपस में टकराते हैं तो क्या होगा, प्रकाश और ध्वनि उत्पन्न होता है। ठीक, यानी कि ये लोग टकरा रहे थे, जब टकरा रहे थे यानी कि इसमें क्या था, गति था, यानी कि दोस्तों जब गति था तो इसमें क्या होगा, गतिज ऊर्जा होगा। गति के कारण क्या होगा, गतिज ऊर्जा। जब ये गतिज ऊर्जा दोस्तों आपस में दोस्तों मिलेंगी गतिज ऊर्जा, तो ये आपका किसमें किसमें बढ़ जाता है, ये प्रकाश ऊर्जा में एक होता है, ध्वनि ऊर्जा में बदल जाता है। ठीक, तो यहाँ पर आपका ऐसा कहाँ दिख रहा है, तो दसवें का आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, दसवें का बी, गतिज ऊर्जा जो होता है प्रकाश और ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित हो जाता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर एक चीज आपको ध्यान में रखना है, जैसा कि आपको पता है प्रकाश की गति जो होता है तीन गुणे दस के घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। तो जब भी बादल आपस में टकराते हैं तो प्रकाश जो होता है ये सबसे ज्यादा यानी कि तीन गुणे दस घात आठ मीटर पर सेकंड होता है, तो प्रकाश हमें सबसे पहले दिखाई देता है। और ध्वनि होता है लगभग दोस्तों तीन सौ बत्तीस। ध्वनि का अगर चाल की बात करें दोस्तों, वो ध्वनि का चाल होता है तो ये लगभग होता है दोस्तों, अगर हवा में बात करें तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होता है। जबकि प्रकाश की जो चाल होती है ये आपका होता है ध्वनि का, ठीक, और ये एक होता है प्रकाश की चाल। प्रकाश की चाल होता है तीन गुणे दस घात आठ मीटर प्रति सेकंड। इससे तो ध्वनि आपका क्या होगा, बाद में आएगा, प्रकाश आपका पहले चमक जाता है। तो जब भी बादल गरजता है तो प्रकाश हमें पहले दिखाई देता है और उसके बाद में हमें ध्वनि सुनाई देती है, इसी कारण से। तो ये हो गया इसके बारे में दोस्तों। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर दसवें का कि गतिज ऊर्जा जो होता है प्रकाश और ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित होता है। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर का, देखिए यहाँ पर कहा गया है कि पृथ्वी की सतह के नीचे फंसी गर्मी को हम लोग क्या कहते हैं, ज्वारीय या टाइडल ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, जीवाश्म या फासिल ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा। देखिए पृथ्वी की सतह के नीचे फंसी गर्मी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं भूतापीय ऊर्जा, ठीक, क्योंकि ये दोस्तों पृथ्वी के सतह के नीचे जो होती है तो वह भूतापीय ऊर्जा होती है। तो ग्यारह का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में रूपांतरण को क्या कहा जाता है। तो तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में रूपांतरण जो भी होता है दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं वाष्पीकरण, ठीक, यानी कि जब कोई तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में रूपांतरित होता है तो उसे वाष्पीकरण कहते हैं। और जब कोई ठोस से सीधा गैस में बदले तो उसे हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते हैं। और जब कोई गैस से द्रव अवस्था में है तो उसे हम लोग संघनन कहते हैं।
अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तेरह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा किसी धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं है। तो निम्न में से जो किसी धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं है वो आपको बताना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये देखिए कितना है, ये जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है दो आठ दस तीन तेरह, तो ये तेरह जो है किसका है, ये है आपका एल्युमिनियम का। ठीक, दो एक तीन ये किसका है, लिथियम का। देखिए दो आठ दस एक ग्यारह, ग्यारह ये किसका है, तो सोडियम का है। दो छह आठ ये किसका है, ऑक्सीजन का है। तो यहाँ पर देखिए एल्युमिनियम आपका धनावेश है, ये भी धनावेश है, ये भी धनावेश इस पर चार्ज होता है, यानी कि ये सब क्या है आपके धातु हैं। ठीक, अब ये इस पर ऋणावेश होता है ऑक्सीजन पर, ठीक, ऑक्सीजन पर ऋणावेश होता है, और ये क्या होता है हमारा अधातु होता है। ठीक, तो इसमें से पूछा गया था कौन सी धातु को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि जो डी है टू और सिक्स ये आपका अधातु को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, और ये किसका है, तो ऑक्सीजन का है। अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कह रहे हैं कि हीलियम में चौवन ग्राम में कितने मोल मौजूद हैं। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हीलियम में चौवन ग्राम में कितने मोल मौजूद हैं। तो अब इसको देखिए कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो आपको देखिए पता होना चाहिए कि मोल की संख्या बराबर क्या होता है। मोल की, यहाँ पर रुक जाइए, इसको मैं थोड़ा लिखने के लिए जगह बना दूं। तो मोल की संख्या, मोल की संख्या बराबर होता है दिया गया द्रव्यमान, दिया गया द्रव्यमान बटे होता है आपका मोलर द्रव्यमान। ठीक, ये होता है आपका। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि दिया गया द्रव्यमान कितना है, चौवन ग्राम है, तो चौवन यहाँ पर मैंने लिख दिया। मोलर द्रव्यमान कितना है, तो देखिए हीलियम, हीलियम का जो द्रव्यमान संख्या कितना होता है, तो परमाणु क्रमांक तो दो होता है, लेकिन इसका जो परमाणु भार होता है वो होता है चार, तो टू एच ई फोर हम लोग लिखते हैं, और ये जो ऊपर फोर रहता है यही होता है हमारा द्रव्यमान संख्या। ठीक, द्रव्यमान संख्या या इसी को हम लोग बोलते हैं परमाणु भार। ठीक, तो ये चौवन बटे मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा, यहाँ पर चार हो जाएगा। अब इसको हम लोग काटेंगे तो कितना आएगा, चार एक नम चार, चार तिया बारह, ये लगभग ये कितना हो गया आपका तेरह दशमलव पाँच, तो चौदह का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या कह रहा है कि बेंजीन में सिग्मा और पाई आबंध की संख्या कितनी है, तो सिग्मा और पाई बॉन्ड की संख्या पूछा गया है। तो बेंजीन में कितना सिग्मा बंध है, कितना पाई बंध होता है। तो देखिए दोस्तों, बेंजीन का हम सबसे पहले स्ट्रक्चर बताएंगे। देखिए आपका बेंजीन इस तरह से होता है, ठीक, इस तरह से बेंजीन होता है। और इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन मैंने आप यहाँ पर लगा दिया, ठीक, ये हाइड्रोजन है। अब इसको बैलेंस करने के लिए एक के अंतराल पर ये आपका लग जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों बेंजीन का स्ट्रक्चर। अब देखिए दोस्तों, जब भी सिंगल बॉन्ड रहेगा, ठीक, तो सिंगल बॉन्ड जहां भी होगा दोस्तों, यहाँ पर एक सिग्मा बंध होता है, और जहां डबल बॉन्ड होता है तो उसमें एक सिग्मा और एक पाई होता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक सिग्मा एक पाई, और यहाँ पर ये सिग्मा, ये सिग्मा, एक सिग्मा एक पाई, और यहाँ पर सिग्मा, और देखिए यहाँ पर सिग्मा हो जाएगा, यहाँ पर सिग्मा हो जाएगा, यहाँ सिग्मा, यहाँ सिग्मा और यहाँ सिग्मा। सॉरी, यहाँ पर देखिएगा ये एक चीज मैंने यहाँ पर गलत कर दिया। तो ये हो गया दोस्तों, इस तरह से आपका स्ट्रक्चर बनेगा। यहाँ पर मैंने बंद गलत लगा दिया था ये, तो देखिए एक के अंतराल पर एक होता है ना, बस वही। तो यहाँ पर जहाँ पर आपका देखिए सिंगल बॉन्ड रहेगा तो वहां पर आपका जो रहेगा सिंगल बॉन्ड जहाँ रहेगा तो वो केवल एक सिग्मा, और जहाँ पर डबल बॉन्ड रहेगा तो एक सिग्मा और एक पाई। जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड रहेगा वहां पर दोस्तों एक सिग्मा दो पाई। और इस हिसाब से आप अपना गिन लीजिएगा। ये आपका टोटल बारह कितना आ जाएगा, तो बारह सिग्मा बंध आएगा, ठीक, बारह सिग्मा बंध आएगा और इसके बाद तीन पाई बंध आएगा। तो पंद्रह का आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो पंद्रह के यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक। तो पंद्रह का यहाँ पर कि बेंजीन में बारह सिग्मा और तीन पाई बंध होते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। तो देखिए कोबाल्ट सिक्सटी जो होता है दोस्तों यह विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि दोस्तों ये गामा किरण को उत्सर्जित करता है। तो सोलह का यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
दोस्तों अगर आपको इसका PDF चाहिए तो PDF लेने के लिए दोस्तों ये जो objective centre dot in official website है आपको इस पर आना है और नीचे अगर आप लोग जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर एक सेक्शन दिखेगा स्टडी मटेरियल का। इस स्टडी मटेरियल पर आप लोग क्लिक करके आप अपना देख सकते हैं BARC science practice set one, और भी प्रैक्टिस सेट यहाँ पर आपको देखने को नीचे मिलेगा, या फिर यहाँ पर देखिए एक स्टडी का ऑप्शन है, आप इस स्टडी वाले ऑप्शन पर भी क्लिक करके देख सकते हैं। अब देखिए सत्रह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है दोस्तों कि खाने का नमक, जिसे कि हम लोग साधारण नमक कहते हैं NaCl sodium chloride, किससे बना होता है? तो देखिए NaCl जो होता है, एक तो दोस्तों होता है आपका N किससे बना होता है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl, जब ये आपस में क्रिया करते हैं दोस्तों तो ये बनाते हैं NaCl plus ये बनाते हैं आपका H2O। ठीक, तो ये ये होता है हमारा क्या, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, और ये जो होता है HCl हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, और ये जो होता है हमारा लवण या साधारण नमक या खाने का नमक या सोडियम क्लोराइड होता है, और H2O के हमारा जल है। ठीक, तो इसमें दोस्तों जो NaOH है यह एक क्या होता है, मजबूत अम्ल, सॉरी ये OH जो होता है ये हमारा क्या रहता है, क्षार होता है, और ये क्या होता है HCl हमारा अम्ल। ठीक, तो यहाँ पर एक मजबूत अम्ल और एक मजबूत क्षार आपस में क्रिया करके क्या बनाते हैं, साधारण नमक या खाने का नमक बनाते हैं। तो यहाँ पर हमारा सत्रह का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए जब भी अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करके ये लवण और इसके बाद जल बनाते हैं तो उस क्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया बोलते हैं। ठीक, तो ये हो गया। अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आधुनिक आवर्त सारणी में जिगजैग रेखा किसको अलग करती है? तो दोस्तों अगर आप लोगों के पास पीरियाडिक टेबल होगा तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे एक इस तरह से जिगजैग रेखा वहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो उसमें दोस्तों एक जिगजैग जो रेखा होता है वो जिसको अलग करता है वो रहता है दोस्तों कि धातुओं से अधातुओं को अलग करता है जिगजैग लाइन। ठीक, अब देखिए उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है कि चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो देखिए चींटी के डंक में पाया जाता है दोस्तों फार्मिक अम्ल। फार्मिक अम्ल का दोस्तों होता है H C double O H. ठीक, तो फार्मिक अम्ल का ये होता है H C double O H. Formic अम्ल जो दोस्तों ये आपका साधारण नाम होता है, साधारण नाम। आईयूपीएसी नाम को बात करें तो क्या होगा, तो मेथेनोइक अम्ल होगा।
मेथेनोइक अम्ल। ठीक, अब देखिए 20 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किसकी कमी से रिकेट्स होता है? तो देखिए रिकेट्स नामक जो बीमारी होती है वह विटामिन डी की कमी से होता है। ठीक, तो यहाँ पर ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 20 का ये ऑप्शन विटामिन डी। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपका साइंस का क्वेश्चन समाप्त होता है, जो कि BARC के एग्जाम से काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, तो वो मैंने करा दिया। मैंने दोस्तों ये यहाँ पर क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, आप उस उस टॉपिक का जरूर डिस्कशन करें, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन है मैंने तो अपने हिसाब से अच्छे तरीके से सेट किया हुआ है, लेकिन ये नहीं दोस्तों कि मैं अगर सौ डेढ़ सौ दो क्वेश्चन दो सौ तीन सौ क्वेश्चन अगर मैं पढ़ा दूँ तो उसी में से क्वेश्चन फंस जाएंगे हंड्रेड परसेंट, ऐसा नहीं है, क्योंकि उसमें से कुछ क्वेश्चन फंसेंगे, बाकी आपको आपको पता ही है GK जीएस और साइंस का सिलेबस इतना विस्तार होता है कि क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। जब बेसिक क्वेश्चन है, आपके पास चैप्टर ज़्यादा है, तो इसलिए दोस्तों मैंने जो जो टॉपिक यहाँ पर कवर किया है आप उस उस टॉपिक को कवर करिएगा तो आप लोगों के एग्जाम अच्छे तरीके से निकल जाएगा। ठीक, क्योंकि दोस्तों एक ही प्रैक्टिस सेट अभी मैं और प्रैक्टिस सेट लाऊंगा तो उसमें और भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे अलग-अलग टॉपिक पर। ठीक, जो आपके BARC के एग्जाम में पिछले साल पूछे जाते गए थे उसी के आधार पर ये सब कुछ प्रैक्टिस सेट बनाया जा रहा है, तो आप लोग जरूर देखिएगा। और ये जो वीडियो है दोस्तों एनपीसीआईएल का अगर आप लोग एग्जाम देने जा रहे हैं या डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल करेगा। तो आप लोग अगर PDF चाहिए तो objective center dot in official website पर दोस्तों जाके आप अपना PDF डाउनलोड कर लीजिए। ठीक, तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Objective center dot in official website को अगर विजिट नहीं किया है जाकर विजिट करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.